भाई bhuvan bam से मैंने कुछ ज्यादा ही उम्मीदें लगा ली थी तो चलो इसे शुरू से शुरू करते हैं। तो हॉटस्टार पे कल यानी एक दिन पहले ही आ गई थी अपने bhuvan bam की taaza khabar सीरीज। और अगर इसकी ऊपर ऊपर की स्टोरी बताऊं वो भी बिना स्पॉइलर के, तो भाई एक सुलभ शौचालय का मैनेजर यानी कि अपना bhuvan bam ए के ए अपना वस्या, जिसकी किस्मत बहुत ज्यादा खराब है, एक दिन उसे एक वरदान मिल जाता है। ऐसा वरदान जिसमें कि उसे मोबाइल पे कोई भी खबर वारदात से पहले मिल जाती है। लाइक कि जैसे वेंकटेश सर की 1995 में आई हुई तकदीर वाला मूवी में जैसे उसे सबकी किस्मत पहले पता चल जाती थी, वैसे इस सीरीज में अपने bhuvan bam को कोई भी न्यूज पता चल जाती है वारदात होने से पहले ही, जहाँ की ये वरदान उसके लिए श्राप बन जाता है या फिर वरदान ही रहता है। ये तुम्हें अगर देखना है उसके लिए तुम्हें ये पूरी सीरीज देखनी पड़ेगी। और भाई अगर मैं तुम्हें सच बताऊं तो मुझे इसका स्क्रीन प्ले उतना ज्यादा कुछ पसंद नहीं आया, क्योंकि इसका स्क्रीन प्ले अच्छे तरीके से नहीं लिखा गया है। I mean कि इसके स्टार्टिंग के डेढ़ एपिसोड बहुत ही ज्यादा स्लो पेस थे। ऐसा लग रहा था कि इतना स्लो रखकर ये पूरी कहानी को मात्र छह एपिसोड में कैसे खत्म करेंगे। बट वहीं पर फिर सेकंड एपिसोड का सेकंड हाफ अचानक से बहुत ज्यादा फास्ट हो जाती है और वहीं पर थर्ड एपिसोड आते आते ये सीरीज फास्ट और स्लो के बीच यानी कि अपने रियल पेसिंग में आ जाती है। और पेसिंग तेज और स्लो होने का मतलब ये नहीं कि भाई एपिसोड एंटरटेनिंग नहीं थे, ये एपिसोड्स तुम्हें बहुत ज्यादा एंटरटेनिंग लगेंगे क्योंकि पावर्स मिलने के बाद वाली स्ट्रगल इसी में दिखाई गई है। और भले ही इसका स्क्रीन प्ले उतना खास नहीं हो, पर एपिसोड्स को देखते देखते तुम्हारे अंदर ये इच्छा जगी कि भाई अब क्या होने वाला है। और बाकी इसमें इसके साइड कैरेक्टर्स का कैरेक्टर डेवलपमेंट उतना कुछ खास तरीके से नहीं किया गया। और ताज्जुब की बात तो ये है कि भाई इस सीरीज के राइटर अपने दलाल ब्रदर्स हैं, जहाँ पे कि हुसैन दलाल, जिन्होंने की पहले से ये जवानी है दीवानी, ब्रह्मास्त्र और टू स्टेट जैसी मूवीज लिख चुकी है, और इनका वो कैरेक्टर को मस्त मौला बनाने वाला टोन इस सीरीज में भी दिखता है। पर दिक्कत वहीं आ जाती है कि इस सीरीज में प्रॉपर ढंग से कुछ नहीं हो रहा था। अचानक से कोई दूसरा सीन आ जाया करते थे, जैसे कि कोई इमोशनल सीन या फिर टेंस सीन चल रहा है, उसको सही से खत्म किए बिना कोई दूसरा सीन उसके बीच में घुसा देते थे ये लोग। मतलब कि जो सीन्स अनसेटअप्ड थे उसको भी कैसे भी करके ये लोग अगले सीन में घुसा दिया करते थे। और हाँ, इसमें गलती सिर्फ राइटर की नहीं थी, डायरेक्टर की बहुत ज्यादा गलती थी, क्योंकि इसमें सिनेमेटोग्राफी भी उतने कुछ खास ढंग से किया नहीं गया। बट हाँ, इसके कलर्स को अच्छे तरीके से यूज किया गया है। I mean कि इस वाले सीरीज में बहुत ज्यादा सीन रात के दिखाए गए हैं, जहाँ पे कि वो नियोनिस कलर्स जो दिखाए गए हैं, साथ ही रेड और ब्लू कलर का जो कॉम्बिनेशन यूज किया गया है वो मुझे अच्छा लगा। पर हाँ, वो कैमरा एंगल्स की बात आ गई तो कैमरा एंगल्स उतने कुछ खास नहीं लगे मुझे इसमें। बाकी इन्हीं सब के बीच मैं इसके कास्टिंग डायरेक्टर को भी अप्रिशिएट करना चाहता हूँ, क्योंकि भाई उन्होंने जो एक्टर्स को कास्ट किया है उन्होंने अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है और सभी के सभी एक्टर्स की एक्टिंग मुझे पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आती है। और बाकी मुझे सबसे ज्यादा सरप्राइज और प्रभावित किया है अपने bhuvan bam ने अपनी एक्टिंग से। हाँ, बस एक दो गरीबी वाले सीन में मुझे bhuvan bam उतने कुछ ज्यादा फिट नहीं हो पाए सीन में, जो कि माइनर सी चीज थी। पर हाँ, सीरीज में कॉमेडी अच्छी है और उसी फनी सीन्स को और भी ज्यादा मजेदार बनाया है अपने bhuvan bam के कॉमिक टाइमिंग और इसके बीजीएम ने, जहाँ की इसका बीजीएम बहुत चुलबुले अंदाज का चूज किया गया है। जहाँ की ये सीरीज अपने पावर करप्ट वाले मोटो को लेकर चलती है कि कैसे अचानक या फिर वक्त से पहले मिली हुई चीजें इंसान को करप्ट करती है और कैसे इंसान अपनी इच्छाओं से अपने वरदान को श्राप का रूप दे देता है। और अगर मैं ओवरऑल बताऊं तो इसके क्रिएटर्स जो चीज हमें समझाना चाह रहे थे वो हमें समझाते तो हैं, पर इनके समझाने के वो तरीके ज्यादा प्रभावशाली नहीं हो पाते जो कि शायद बजट के वजह से भी हुआ हो, शायद इसीलिए इतने कम एपिसोड्स और छोटे छोटे एपिसोड्स रखे गए हैं इसके। और इसी में एक और चीज ये भी आती है कि ढिंडोरा सीरीज की तरह ये इसलिए नहीं हो पाई क्योंकि ढिंडोरा सीरीज के सभी चीजें अपने bhuvan bam के हाथों में थी, पर इस जगह पे सारी चीजें यानी कि सारे पावर्स अपने हॉटस्टार के पास थी। पर खैर जो भी हो, मुझे ये वाली सीरीज नॉर्मल ऑडियंस के नजरिए से ठीक ठाक लगी, मतलब कि ऐसी है जिसे कि अगर तुम देखना स्टार्ट करोगे तो भाई बीच में छोड़ने का मन नहीं करेगा। पर हाँ, सिर्फ दो एपिसोड्स के बाद ही ऐसा लगेगा। और हाँ, ये सीरीज एंड होती है एक क्लिफ हैंगर के साथ, बट वो भी आपको अंदर से उत्तेजित नहीं कर पाती आगे देखने के लिए, क्योंकि भाई इन्होंने जो दिखाया है वो दिखाया तो है अच्छे तरीके से, पर वो एक प्रभावशाली तरीके से नहीं दिखा पाई है। जहाँ की इसी के साथ मैं तुम्हें रिकमेंड करूंगा कि भाई एक बार जरूर देखना इस सीरीज को, क्योंकि वन टाइम वॉच तो है ही और एंटरटेनिंग भी है, और ऊपर से अपने कम्युनिटी का बंदा अपने मेहनत से यहाँ तक पहुंचा है तो भाई सपोर्ट तो बनता है। और अगर मैं रेटिंग की बात करूं कि मैं इस सीरीज को कितना रेट देना चाहूंगा, तो भाई मेरी रेटिंग है पौने तीन और तीन के बीच की, जो कि ये सीरीज ज्यादा अच्छी भी नहीं है, ज्यादा बुरी भी नहीं है, पर हाँ एवरेज से थोड़ी ऊपर है। तो तुम मुझे कमेंट करके बताओ कि क्या तुमने इस सीरीज को देख लिया है, और अगर देख लिया है तो तुम्हें कैसा लगा, और अगर नहीं देखा तो भाई जाके जरूर देखना। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और अगर तुम्हें इस वीडियो के ब्लूपर्स देखने होंगे तो मेरे इंस्टाग्राम पे जरूर आ जाना। और हाँ, देखते रहना AR Says.